दोस्तों सामने ये जो घर देख रहे हो, इसी घर में रामायण सीरियल में लक्ष्मण का किरदार करने वाले सुनील लहरी जी रहते हैं।
Hello guys, welcome back to the channel. तो कैसे हैं आप लोग, वापस से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों फिलहाल इस वक्त हूं मैं मुंबई के लोखंडवाला इलाके में। आज की इस वीडियो में आप सभी को रामायण सीरियल में लक्ष्मण जी का किरदार करने वाले सुनील लहरी जी का घर दिखाने वाला हूं। तो बस आप लोग बने रहें वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों आज की इस वीडियो में उनका बायोग्राफी और उनका घर बायोग्राफी बताऊंगा और उनका घर दिखाने वाला हूं कि मुंबई में वो कहां पे रहते हैं, उनके फैमिली में कौन कौन रहता है, उनके घर की कीमत कितनी है। तो बस आप लोग बने रहें वीडियो के लास्ट तक। और फिलहाल अभी वो क्या करते हैं क्या नहीं, तो चलो बने रहें आप लोग वीडियो के लास्ट तक, दिखाता हूँ मैं उनका घर।
दोस्तों देख सकते हो अभी मैं वर्सोवा के मेन रोड पे खड़ा हूँ और यहीं से एक बार अंदर की तरफ राइट मार के हमें जाना है ओसीवारे इलाके में, और ओसीवारे इलाके में ही है रामायण में लक्ष्मण के किरदार करने वाले सुनील लहरी जी का घर। तो चलिए चलते हैं, दिखाता हूँ आज की इस वीडियो में आप सभी को सुनील लहरी जी का घर। दोस्तों यूं तो बॉलीवुड में एक से एक लोग किरदार करते हैं, लेकिन कुछ किरदार ऐसे भी होते हैं जो लोगों के दिल और जहन में बस जाते हैं। सेम ऐसा ही हुआ हमारे सुनील लहरी जी के साथ। इन्होंने जब रामायण में लक्ष्मण का किरदार किया तो ये घर घर में पूजे जाने लगे। देख सकते हो यही है उनका घर जिसमें वो अपनी पूरी फैमिली के साथ रहते हैं।
तो फाइनली गाइस देख सकते हो अभी आप रामायण सीरियल में लक्ष्मण जी का किरदार करने वाले सुनील लहरी जी के घर के पास मैं आ गया हूँ और यही है पीछे वाला उनका घर। देख सकते हो अभी मैं गेट के बाहर खड़ा हूँ। चलो मैं बैक कैमरे से उनका घर दिखाता हूँ और उनका बायोग्राफी भी बताता हूँ कि अभी वो फ़िलहाल क्या करते हैं और रामायण सीरियल में उनको लक्ष्मण का किरदार करने के लिए कितना स्ट्रगल करना पड़ा था। तो बने रहे आप लोग वीडियो के लास्ट तक। अभी मैं बैक कैमरे से आप सभी को दिखाता हूँ और बताता हूँ इनका बायोग्राफी।
दोस्तों सामने ये जो घर देख रहे हो, इसी घर में रामायण सीरियल में लक्ष्मण का किरदार करने वाले सुनील लहरी जी रहते हैं। इस घर का नाम है मोबी टावर। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि सुनील लहरी का जन्म 9 जनवरी 1961 में मध्य प्रदेश के दमोह जिले में हुआ था। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि सुनील लहरी एक मध्यम परिवार में जन्मे थे। पूरा बचपन दमोह में बिताने के बाद इनका परिवार भोपाल में आके शिफ्ट हो गया। दोस्तों आप सभी को बता दूं सुनील लहरी के पिताजी का नाम शिकार चंद्र लहरी था। वह पेशे से एक डॉक्टर थे। वे मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर के तौर पे थे और इनके माता का नाम तारा लहरी है। सुनील लहरी के परिवार में इनके माता पिताजी, एक बहन, दो भाई, जिनका नाम शैलेंद्र लहरी और सुसेंद्र लहरी है। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि भोपाल शिफ्ट होने के बाद से सुनील लहरी जी ने भोपाल से ही अपना शिक्षा पूरा किया। उसके बाद वो मुंबई चले गए, जहां उन्होंने मुंबई में विल्सन कॉलेज से कला स्नातक की डिग्री के साथ साथ स्नातक की उपाधि भी प्राप्त की। दोस्तों आप सभी को बता दूं, सुनील लहरी ने अपनी करियर की स्टार्ट 1991 में आई फिल्म बहारों की मंजिल से की थी। दोस्तों सीरियल रामायण को तकरीबन 31 साल हो चुके हैं, लेकिन उनके ज़्यादातर किरदार आज भी हमारे दिलों और दिमाग पर छाए हुए हैं। चाहे उनमें राम का किरदार करने वाले अरुण गोविल का हो या फिर भीष्म पितामह के किरदार में नजर आने वाले मुकेश खन्ना हो, लेकिन बहुत कम लोग इस बात से अनजान हैं कि रामायण में राम के अज्ञानी भाई लक्ष्मण का किरदार निभाने वाले सुनील लहरी कौन है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा सुनील लहरी कौन है, उनको यह किरदार कैसे मिला, सारा चीज़ इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि सुनील लहरी रामायण के बाद पॉपुलर सीरियल विक्रम बेताल और दादा दादी की कहानियों में नजर आए थे, लेकिन आज उनका लुक बिल्कुल बदल चुका है और उन्हें पहचानना इतना आसान नहीं रह गया है। दरअसल रामायण में उन्होंने अपने लक्ष्मण के किरदार से लोगों का दिल जीत लिया था और उसके बाद वो घर घर पूजे जाने लगे थे। इसी के चलते आज के समय में ज़्यादातर लोग उन्हें लक्ष्मण के नाम से ही जानते हैं। 1990 में उन्होंने टीवी सीरियल परमवीर चक्र में भी अभिनय किया था। रामायण में अपना जोरदार अभिनय करने से पहले इन्होंने अपने विक्रम और बेताल में दादा दादी की कहानियों में इनका दमदार अभिनय देखकर रामानंद सागर ने रामायण में लक्ष्मण का किरदार इनको दिया था। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि सुनील लहरी के पिताजी एक डॉक्टर थे और मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर के तौर पे भी थे, जो मैंने अभी आप सभी को बताया भी था। इनके पिता के मृत्यु के बाद उन्होंने अपने पिता के मृत शरीर को भोपाल के जेके मेडिकल कॉलेज में दान कर दिया था। आपको बता दूं गाइस कि सुनील लहरी ने अपने छवि को बरकरार रखने के लिए इन्होंने फिल्मों में काम करना बंद कर दिया। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि 90 के दशक के बाद सुनील को फिल्मों में काम मिलना लगभग बंद हो गया था, इसलिए फिर इन्होंने अरुण गोविल जी के साथ मिलकर अपना एक प्रोडक्शन हाउस खोल दिया। दोस्तों अगर अरुण गोविल का भी आप लोग बायोग्राफी जानना चाहते हो तो मेरे चैनल पे वो वीडियो अरुण गोविल का पड़ा हुआ है, आप लोग उनका भी बायोग्राफी जान सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अरुण गोविल वही है जिन्होंने रामायण सीरियल में प्रभु श्री राम का किरदार किया था। बाकी देख सकते हो अभी मैं हूँ सुनील लहरी जी के घर के जस्ट सामने। देख सकते हो इनके इस घर का नाम है मोबी टावर, जो मैं आप सभी को जूम करके दिखा रहा हूँ। देख सकते हो यही वो घर है जिसमें सुनील लहरी जी फर्स्ट फ्लोर पे रहते हैं। दोस्तों देख सकते हो अभी मैं इनके घर के दूसरे वाले गेट के जस्ट सामने आ गया हूँ और सामने वाला जो फ्लैट दिखाई दे रहा है ना ग्राउंड फ्लोर, उसी फ्लोर पे सुनील लहरी जी रहते हैं। देख सकते हो कितनी बड़ी बिल्डिंग है, घर के अंदर इनके काफ़ी सारे पेड़ पौधे लगे हैं। ये जो फर्स्ट फ्लोर आपको दिखाई दे रहा है ना, इसी फ्लोर पे सुनील लहरी जी रहते हैं। अभी मैं उधर की साइड से मैंने आप सभी को दिखाया था, लेकिन सुनील लहरी जी उधर की साइड नहीं रहते हैं। इधर वाला जो गेट है ना, आगे एक गेट उधर है और एक गेट इधर है। इसी गेट के जस्ट सामने जो फ्लोर दिखाई दे रहा है, इसी फ्लोर पे रहते हैं सुनील लहरी जी।
दोस्तों देख सकते हो गार्ड अभी जो जा रहा है ना, उनका सिक्योरिटी गार्ड, उनसे पूछा तो उसने बताया कि सुनील लहरी जी हैं और इसी घर के फर्स्ट फ्लोर पे वो रहते हैं। देख सकते हो इसी वाले फ्लोर में सुनील लहरी जी रहते हैं। अभी उनका जो सिक्योरिटी गार्ड था उधर गया है चाय लेके, वो अब मेरे को बताया। तो देख सकते हो यही वो घर है जिसमें सुनील लहरी जी फर्स्ट फ्लोर पे रहते हैं अपने पूरे परिवार के साथ। देख सकते हो इस घर का नाम है इधर मूवी टावर।
दोस्तों आप जान लेते हैं कि इनको लक्ष्मण के किरदार के लिए कैसे चुना गया। तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि रामानंद सागर ने लक्ष्मण के किरदार के लिए कम से कम 150 लोगों को ऑडिशन के लिए लिया था। ऑडिशन पास करने के बाद से इनको लक्ष्मण के किरदार के लिए चुना गया था। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि लक्ष्मण के किरदार के लिए पहले ना सबसे पहले रामानंद सागर ने संजय को पसंद किए थे, लेकिन वो किरदार नहीं किए। फिर जाके 150 लोगों ने ऑडिशन दिया, फिर जाके इनको इन्होंने सिलेक्ट किया था। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि सुनील लहरी ने 2 शादियां की थी। पहले पत्नी का नाम था इनका रेहा सेन, जिनसे इनका डिवोर्स हो गया है, और फिर इन्होंने शादी की भारती पाठक से। भारती पाठक से इनका एक लड़का भी है जिसका नाम है क्रिस पाठक। और यही इनकी एज की बात करें तो गाइस इनका एज 2024 में लगभग 63 वर्ष के हो गए हैं। तो गाइस यही था सुनील लहरी जी का घर जो कि मैंने इस वीडियो में आप सभी को दिखाया। बाकी आप किस एक्टर का घर देखना चाहते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, मैं दिखाने का कोशिश करूंगा। बाकी ये वीडियो कैसा लगा आप लोग अपना कमेंट बॉक्स में राय जरूर दें।
तो गाइस अगर आप सबको भी यहाँ पे आना रहेगा तो सबसे पहले आपको मुंबई के अंधेरी रेलवे स्टेशन पे आना पड़ेगा। अंधेरी रेलवे स्टेशन पे आने के बाद से यहाँ का नज़दीकी स्टेशन वही है। अगर अंधेरी रेलवे स्टेशन आप आते हो तो आपको अंधेरी रेलवे स्टेशन से वेस्ट में निकलना पड़ेगा और अंधेरी वेस्ट में निकलने के बाद से आपको लोखंड वाला ओसीवारा इलाके में आना पड़ेगा। यहीं पे आपको सोनू सूद का घर मिलेगा और जॉनी लीवर का घर मिलेगा और रामायण में लक्ष्मण का किरदार करने वाले सुनील जी का घर मिलेगा। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। जल्द मिलते हैं मुंबई के किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।